नमस्कार, मैं हूँ माधुरी और आज है दशहरा और बंगाली में हम विजयदशमी भी बोलते हैं। तो यहाँ पर मैं आई हूँ विजयदशमी मनाने के लिए। जो हम विसर्जन करते हैं ना दुर्गा माता को, तो वो हम लोग बोलते हैं Sindoor Khela। तो मेरे तरफ से जितने भी बड़े जन हैं उनको प्रणाम, छोटे को प्यार और दोस्तों को ढेर सारा बधाई। तो आप देख सकते हो यहाँ पर लाइन लगे हुए हैं माता जी को सिंदूर चढ़ाने के लिए, उनका आशीर्वाद लेने के लिए। और ये बंगाली में बहुत ही मान्यता है Sindoor Khela का। इसका मतलब होता है दुर्गा माता पाँच छः दिन के लिए अपने मायके आती है और फिर ससुराल जाने की तैयारी करती है। तो जैसे कि यहाँ पर अब हम लोग उनको ससुराल भेजने की तैयारी कर रहे हैं। इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, उनको सिंदूर पहनाते हैं, मतलब सिंदूर चढ़ाते हैं और उनको पान पत्ते से उनको गालों में स्पर्श करते हैं, उनको मिठाई खिलाते हैं, पानी पिलाते हैं और ढेर सारा आशीर्वाद लेते हैं। मन में कहीं ना कहीं दुख भी लगता है कि इतने सारे आनंद के बाद उनको हम लोग विदाई करते हैं, बट ये बहुत ज़रूरी है जो ये रस्म करना ही पड़ते हैं। और इसके बाद हम जितने औरतें रहते हैं एक दूसरे को सिंदूर पहनाते हैं। दुर्गा माँ को सिंदूर चढ़ाने के बाद जो हम लेडीज़ लोग, जो औरतें हैं, जो सुहागन हैं, वो एक दूसरे को जो सिंदूर पहनाते हैं, एक दूसरे को जो मांग भरते हैं, इसमें कहा जाता है हमारे जो हस्बैंड है उनका आयु बहुत लंबे होते हैं। और हम यहाँ दुर्गा माता जी का सिंदूर पहनाने के साथ साथ लक्ष्मी जी, गणेश जी और कार्तिक जी और सरस्वती जी, उनका भी पूजा करते हैं। उनको भी जैसे दुर्गा माता को पूजा करते हैं, सेम उनका भी पूजा करते हैं। और मुझे बहुत दिनों से मन था इस तरीके से पूजा करना, क्योंकि मेरे से नहीं हो पा रहा था, क्योंकि मेरा इतना फ्रेंड सर्कल भी नहीं था मुंबई में, मैं बहुत नई नई आई थी। तो जब मैं ये ऐसा देखती थी कहीं पे तो मुझे लगता था मैं भी कब करूँ ऐसा, दुर्गा माता को सिंदूर चढ़ाऊँ। और बहुत सारे जो दोस्त रहते हैं और एकदम ट्रेडिशनल जो हमारा बंगाली लुक रहते हैं, ऐसे सज धज के जाऊँ और खूब सारा एंजॉय करूँ। बट होता नहीं, मन में इच्छा रहता है तो ज़रूर पूरा होता है। तो मैं बहुत खुश हूँ आज, और मन में दुख भी बहुत है क्योंकि इतना सारा आनंद करने के बाद यहाँ नवरात्रि का नौ दिन और दुर्गा माता का पाँच छः दिन का जो एंजॉय होता है ना, पूरा साल भर याद रहती है और ऐसा लगता है कि बस ये दिन जाए नहीं। और आप लोगों को लग रहा होगा ना कि ये शायद से कलकत्ता है, तो जी नहीं, ये कलकत्ता नहीं है, ये मुंबई है। और मुंबई में भी बहुत अच्छे से दुर्गा पूजा मनाया जाता है। जैसे कि नवरात्रि मनाते हैं वैसे ही दुर्गा पूजा भी बहुत अच्छे से मनाया जाता है। कभी भी मुंबई में अगर इस टाइम पे आप आओ, जैसे नवरात्रि के टाइम पे, तो आप लोग देखेंगे बहुत सारे जगह में दुर्गा पूजा भी बहुत अच्छे से मनाया जाता है। और अगर आप पंडाल में जाओगे तो आपको एकदम से फील नहीं होगा कि आप मुंबई में हो। बहुत अच्छे से लोग तैयार होते हैं और एकदम ट्रेडिशनल तैयार होते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे। और यहाँ पर माता जी का जो जब विदाई का समय आते हैं ना, तो हम लोग का मन में दुख तो रहता है बहुत, बट जाने की भी खुशी रहते है कि चलो उनको अच्छे से हम लोग देखभाल करके, उनका पूजा पाठ करके और उनको अभी हम लोग विदाई करें। ये भी मन में एक खुशी रहता है कि अच्छे से हम लोग उनका जो देखभाल रहता है, उनका जो पूजा अर्चना रहता है, बहुत अच्छे से हम लोग कर लिए होते हैं। और दुख रहता है कि उनको अब विदाई करना भी रहता है। मैंने तो दोनों ही फेस्टिवल बहुत अच्छे से मनाया है। जैसे कि नवरात्रि का नौ दिन, उसमें कैसा ना नौ दिन का जो माता रानी का कलर रहता है ना, तो मैंने पूरा नौ दिन का नौ कलर पहना था। साड़ी हो चाहे ड्रेस हो चाहे लहंगा हो, क्योंकि मुझे बहुत पसंद है नवरात्रि का गरबा डांस, इसीलिए मैं वो नवरात्रि का जो गरबा डांस होता है ना, वो भी बहुत अच्छे से मनाती हूँ मैं, क्योंकि मुझे हर पल का आनंद लेना रहता है। और देखिए यहाँ पर विसर्जन के लिए माता रानी को लिया जा मतलब लेके जाया जा रहा है। और सच में ये पल बहुत ही रोना आता है आँखों में, ऐसा लगता है कि बस रोक लूँ उनको एकदम से, आ, सीने से लगा कि, कि माँ मत जाओ करके, लेकिन जाना तो पड़ेगा ही, क्योंकि ये विधि का विधान है कि बेटियाँ मायके आती है तो उनको ससुराल जाना ही पड़ता है। तो बहुत अच्छा लगा। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि माता का जो मूर्ति है वो घुमाया जा रहा है। ये नियम है, विसर्जन से पहले ट्रक में जब बैठाया जाता है तो तीन बार उनको घुमाया जाता है, फिर ट्रक में बैठाया जाता है। ये हर मूर्ति के साथ होता है, जैसे कि कार्तिक, गणेश, लक्ष्मी जी और सरस्वती माता जी, ये जितनी भी मूर्तियाँ आप देख रहे हो ना, उनको सब पहले तीन बार घुमाया जाता है, उसके बाद ट्रक पे चढ़ाया जाता है, फिर लेके जाया जाता है विसर्जन के लिए। और यहाँ पर एकदम माहौल बहुत ही एकदम खुशी का भी था और गम का भी था। आ, मुझे तो इतना रोना आ रहा था, लग रहा था अभी कल से फिर वही सन्नाटा और कुछ नहीं काम, और बस घर पे आओ, खाना दाना खाना पीना खाओ और सो जाओ। ये नौ दिन का जो था ना, बस ये जो खुशियाँ था, ये अभी एक साल के तक याद रहेगा। मुझे तो बहुत मज़ा आया। तो यहाँ माता दुर्गा जी का विसर्जन हो गया है और हम बंगाली में बोलते हैं आश्य बछर आबार हमें, मतलब अगला साल फिर से होगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।